हेलो एवरीवन, मैं अंकित एक बार फिर से आप सभी लोगों के लिए लेकर के हाजिर हूँ daily current affairs का ये वीडियो। फ्रेंड्स, आज है 24 तारीख और हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे आज के दिन के सभी 10 इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चन के बारे में, ठीक है। और इन क्वेश्चन से आपके जो भी बनने वाले इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं और इनसे संबंधित आपके जितने और भी क्वेश्चन बनते हैं, बन सकते हैं, उनको भी हम साथ में डिस्कस करते हुए चलेंगे, ठीक है। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर जरूर से करना। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन कौन सा है। हाल ही में किस यूनिवर्सिटी के शताब्दी समारोह को चिन्हित करने के लिए डाक टिकट जारी किया गया? जी हाँ, इसका जो शताब्दी समारोह है देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने वर्चुअली तौर पर इसको संबोधित किया। जी हाँ, कौन सी यूनिवर्सिटी है? Aligarh Muslim University, AMU। Option B आपका सही होगा। तो इसकी शताब्दी समारोह को चिन्हित करने के लिए आपका एक डाक टिकट जारी किया गया, ठीक है। हाँ, तो आप समझ गए होंगे शताब्दी समारोह मनाया गया तो यानी कि इसकी स्थापना कब की गई, एक तरह से यानी कि इसको अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी इसका नामकरण कब किया गया, इससे इस नाम के तौर पर इसको पहचान कब मिली, तो उन्नीस सौ बयासी, सॉरी बीस में मिली, यानी कि 2020 में इसके 100 साल पूरे हो गए, ठीक है। लेकिन जब आप गूगल करेंगे, गूगल करेंगे या फिर यूं कहें कि आप इस जानकारी को चेक करेंगे तो हो सकता है कि आपको कहीं पर 1875 भी लिखा हुआ मिल जाए, ठीक है। तो वहाँ पर आपको कंफ्यूजन हो जाएगा, तो मैं यहाँ पर आपको क्लियर कर देता हूँ कि जो 1875 मिलेगा तब इसका नाम अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी नहीं था, तब इसका नाम था मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज, ठीक है। यानी कि 1875 में जब इसकी स्थापना की गई तो इसका नाम था मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज, ठीक है। आई होप कंफ्यूजन आपका दूर हो गया होगा। इसके फाउंडर कौन थे, संस्थापक कौन थे, तो सर सैयद अहमद खान, ठीक है ना। हाँ, तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसके शताब्दी समारोह को देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इसको संबोधित किया, ठीक है ना। वर्तमान में भारत के केंद्रीय शिक्षा मंत्री कौन है? रमेश पोखरियाल निशंक। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किस देश में एक नए प्रकार के कोविड वायरस के मामले सामने आए हैं? जी हाँ, एक नया प्रकार का स्ट्रेन, कोविड स्ट्रेन, क्या नाम दिया गया है? कोविड स्ट्रेन देखने को मिला है, ठीक है। तो ये देश है आपका ब्रिटेन। यहाँ पर एकदम से एक अचानक से बहुत सारे केसेस देखने को मिले हैं कोविड के एक बार फिर से। तो जब उसको देखा गया तो ये जो पुराने कोविड है उससे इसका कुछ जो करेक्टर्स हैं, जो लक्षण हैं, वो इससे अलग पाए गए, ठीक है ना। तो इसको नाम दिया गया है कोविड स्ट्रेन। क्या नाम दिया गया है? कोविड स्ट्रेन, ठीक है। नाम याद रखें, ब्रिटेन में है। अभी भारत में भी इसके लिए, लिए लेकर के घोषणा की गई है, नीति आयोग के द्वारा घोषणा की गई है। उन्होंने कहा भारत में अभी फिलहाल कोई चिंता करने वाली बात नहीं है, ठीक है ना। नीति आयोग आप सभी जानते हैं, स्थापना की गई थी 1 जनवरी 2015 को। वर्तमान में इसके सीईओ कौन है? अमिताभ कांत हैं। और इसका नीति आयोग का फुल फॉर्म क्या है, यानी कि जब इसको लिखते हैं आप इंग्लिश लेटर्स में तो एनआईटीआई, तो इसका फुल फॉर्म है National institution for transforming India, और ये क्या है, एक प्रकार का थिंक टैंक है, ठीक है ना। हाँ चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, ब्रिटेन की तो आप सभी जान रहे हैं, जानते हैं कि जो अभी आ, आने वाला आपका गणतंत्र दिवस है 26 जनवरी 2021 को, उसमें ब्रिटेन के जो प्रधानमंत्री हैं बोरिस जॉनसन, वो मुख्य अतिथि के तौर पर शामिल होंगे। याद रखें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बन सकता है। वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो लाइक और शेयर जरूर से कीजिएगा। हाल ही में किस देश के स्ट्रीट फूड को यूनेस्को की विरासत सूची में शामिल किया गया है? जी हाँ, यहाँ का या फिर यूँ कहें कि जो इस देश का स्ट्रीट फूड्स है वो लोगों को बहुत ही सस्ते दामों पर उपलब्ध कराया जाता है, यानी कि यहाँ के जो निवासी हैं वो बहुत ही सस्ते दामों में ताज़े पके हुए भोजन को खाते हैं, ठीक है ना, इसलिए इसको शामिल किया गया, एक अलग ही इसकी पहचान है। तो ये देश है आपका सिंगापुर, ठीक है, ऑप्शन सी आपका सही होगा। तो सिंगापुर के स्ट्रीट फूड कॉर्नर्स को देश के भोजन कक्ष के तौर पर भी जाना जाता है। किस देश के? सिंगापुर के भोजन कक्ष के तौर पर भी इसको जाना जाता है, जहां सभी क्षेत्रों के लोग सुबह से लेकर रात तक बहुत सस्ते दामों पर ताज़ा पका हुआ भोजन खाते हैं, ठीक है ना। हाँ, बात हो रही है यूनेस्को की, तो अभी आपको पता होना चाहिए कि अभी हाल ही में कुछ दिन पहले यूनेस्को ने मध्य प्रदेश के दो स्थानों को यूनेस्को की विरासत सूची में शामिल किया था। वो कौन से थे आपके? ग्वालियर एंड ओरछा, ठीक है, याद रखें, मैंने ऊपर पिछले वीडियो में मैंने कवर भी किए हुए हैं, ठीक है, आपने वो वीडियो देखे होंगे तो आपको पता भी होगा। चलिए खैर मैं आपको यहीं पर बता देता हूँ कि मध्य प्रदेश के दो स्थानों को यूनेस्को ने विरासत सूची में शामिल किया है। कौन कौन से? ग्वालियर और ओरछा, ठीक है। अब बात हो रही यूनेस्को की, तो फुल फॉर्म सबसे पहले आपको पता होना चाहिए, बहुत ज़रूरी है इसका फुल फॉर्म, ठीक है, United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation, ठीक है। हेडक्वार्टर है पेरिस फ्रांस में, और इसके जो मुख्य हैं, प्रमुख हैं, हेड हैं इसके ऑड्री अजोले हैं, ठीक है। बढ़ते हैं चौथे क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में बॉलीवुड के किस अभिनेता को न्यू जर्सी ने लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया है? ठीक है, न्यू जर्सी कहाँ है? अमेरिका का आपका एक राज्य है न्यू जर्सी, तो वहाँ पर आपको आ, इस, इस अभिनेता को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया है। इनका नाम क्या है? धर्मेंद्र। ऑप्शन डी आपका सही होगा। यह सम्मान बॉलीवुड इनसाइडर द्वारा आयोजित कार्यक्रम में दिया गया है, ठीक है ना। किसके द्वारा दिया गया? बॉलीवुड इनसाइडर द्वारा आयोजित कार्यक्रम में दिया गया, ठीक है ना। बॉलीवुड इनसाइडर क्या है? यह अमेरिका में हिंदी सिनेमा के क्षेत्र में काम करने वाला बड़ा पब्लिकेशन है। कौन सा? याद रखें, बॉलीवुड इनसाइडर, ठीक है। हाँ, तो ये अमेरिका में हिंदी सिनेमा के क्षेत्र में काम करने वाला एक बहुत ही बड़ा पब्लिकेशन है, ठीक है ना। हाँ, तो उसी के द्वारा क्या है, धर्मेंद्र को ये पुरस्कार दिया गया, और धर्मेंद्र इकलौते ऐसे अभिनेता हैं जिनको ये पुरस्कार मिला है life time achievement award New Jersey में। चलिए आगे बढ़ते हैं, पांचों क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या पुरस्कार 2020 किसे दिया गया? क्वेश्चन पांचवा क्या कह रहा है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या पुरस्कार 2020 किसे दिया गया? तो ये ग्रुप है, एक, एक संस्थान है, कौन सा? Help Age India, Help Age India, option A आपका सही होगा, ठीक है ना।
तो यह क्या काम करता है? यह काम करता है, यह लगातार चार दशकों से जीवन की गुण गुणवत्ता में सुधार करने के लिए वंचित वृद्ध व्यक्तियों की देखभाल के लिए काम कर रहा है, ठीक है ना। हाँ, यानी कि जो वृद्ध व्यक्ति हैं उनकी देखभाल करके उनके जो लाइफ है, उनकी लाइफ की प्रोडक्टिविटी, उनकी क्वालिटी को बढ़ाता है, जीवन की गुणवत्ता में सुधार लाने का प्रयास करता है, ठीक है ना। हाँ, ये जो पुरस्कार है ये इसकी स्थापना 1981 में संयुक्त राष्ट्र द्वारा की गई थी। कब की गई थी? 1981 में इसकी स्थापना की गई, तब से इसको देना शुरू किया गया, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या पुरस्कार के इतिहास में पहली बार किसी भारतीय संस्थान को यह सम्मान दिया जा रहा है, ठीक है ना। हाँ, भारतीय संस्थान को यह पहली बार दिया गया है। इससे पहले एक भारतीय हैं, कौन है? 28 साल पहले उन्नीस सौ बानवे में आरजेडी टाटा, जी हाँ, कौन? आरजेडी टाटा को यह सम्मान मिल चुका है। कौन सा? संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या पुरस्कार। चलिए, इस बार किसको मिला? हेल्प एज इंडिया को मिला, मैंने बता दिया किस लिए मिला, ठीक है, याद रखें, क्वेश्चन आपका बन सकता है। चलिए बढ़ते हैं छठे क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किसान दिवस पीएम की, किसान दिवस किस पीएम की जयंती के रूप में मनाया जाता है? जी हाँ, ये देश के, ये भारत के पांचवें प्रधानमंत्री थे। कौन है ये? चौधरी चरण सिंह। ऑप्शन डी आपका सही होगा। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, ये देश के पांचवें प्रधानमंत्री थे। इनका कार्यकाल था उन्नीस सौ उन्यासी से लेकर के 1980 तक, मतलब कि बहुत ही एक छोटा कार्यकाल रहा था जिसमें ये देश के पांचवें प्रधानमंत्री रहे थे। तो इनकी याद में 23 दिसंबर को प्रत्येक वर्ष किसान दिवस मनाया जाता है। क्यों? क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा किसान हितैषी थे, यानी कि किसानों के लिए बहुत ही ज़्यादा इन्होंने अच्छी अच्छी योजनाएं शुरू की और बहुत अच्छे अच्छे इन्होंने काम किए, ठीक है। चौधरी चरण सिंह जी ये उत्तर प्रदेश के भी पांचवें मुख्यमंत्री थे। देश के पांचवें प्रधानमंत्री तो थे ही थे, लेकिन ये उत्तर प्रदेश के पांचवें मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका बन सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं सातवें क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किस खिलाड़ी को बीबीसी का साल का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी चुना गया है? तो किस खिलाड़ी को चुना गया है? Formula one champion Lewis Hamilton को चुना गया है। ऑप्शन बी आपका सही होगा, ठीक है ना। तो फार्मूला वन चैंपियन को BBC sports personality of the year 2020 award दिया गया है, ठीक है। इससे पहले 2014 में इन्होंने यह पुरस्कार जीता था, ठीक है। आप सभी जानते हैं कि वर्तमान में फार्मूला वन रेसन का, रेसर का विश्व विजेता कौन है? फार्मूला वन रेस का विश्व विजेता कौन है? तो ये वर्तमान में यही है लुइस हैमिल्टन, और ये सात बार वर्ल्ड कप जीत चुके हैं, ठीक है ना। कितने बार? सात बार वर्ल्ड कप जीत चुके हैं। और इनका ये किस देश से संबंधित है, किस देश की नेशनलिटी है, कि राष्ट्रीयता इनके पास किसकी है? ब्रिटेन की, ठीक है ना। ब्रिटेन के ये मशहूर फार्मूला वन खिलाड़ी हैं। देते हैं आठवां क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य में जल्लीकट्टू कार्यक्रमों के आयोजन की इजाजत राज्य सरकार ने दे दी है? ठीक है ना। हाँ, क्योंकि ये एक हमेशा विवादित मुद्रा रह, विवादित मुद्दा रहता है, ठीक है ना। हाँ, कुछ समय पहले इस पर रोक भी लगा दी थी। क्यों? क्योंकि जि, जिस जानवर के साथ इसका खेल खे, ये जो खेल खेला जाता है तो उसके संरक्षण के लिए, या फिर यूँ कहें कि उसको कोई हानि ना हो, ठीक है ना, एक तरीके से ये उसका क्रूर, क्रूरता का प्रतीक माना गया, या फिर यूँ कहें कि उस जानवर के साथ गलत व्यवहार का एक प्रतीक माना गया, इसलिए इस पर रोक लगा दी गई थी। लेकिन कुछ समय बाद इसको फिर से खोल दिया गया, ये उसको रोक को हटा दिया गया, ठीक है ना। हाँ, तो ये जो आपका जल्लीकट्टू कार्यक्रम है ये खेला जाता है, आपका एक प्रकार का खेल है, ठीक है। ये कहाँ? तमिलनाडु में इसको खेला जाता है। ऑप्शन ए आपका सही होगा तो ठीक है। हाँ, तो तमिलनाडु सरकार ने इजाज़त दे दी है। तो यहाँ पर जो खिलाड़ी हैं, लेकिन उनके लिए कुछ रिस्ट्रिक्शन है, कुछ नियम भी बना दिए गए। क्या क्या बना दिए कि खिलाड़ियों को कोविड नाइन्टीन निगेटिव सर्टिफिकेट देना होगा। जो कुल दर्शक क्षमता है वो 50% से अधिक नहीं होगी, यानी कि दर्शक क्षमता को आधी कर दिया गया है, ठीक है। और खिलाड़ियों की संख्या भी निर्धारित कर दी गई है, कितने खिलाड़ी, 150 मैक्सिमम खिलाड़ी हो सकते हैं। और जो जानवर यूज होता है, यानी जानवर कौन सा प्रयोग होता है, बैल, बैल या फिर यूँ कहते हैं कि सांड, तो बुल, तो उनकी संख्या कर दी गई है 300, ठीक है ना। हाँ, तो इतनी संख्या निर्धारित कर दी गई है। अब बात हो रही है तमिलनाडु की। तमिलनाडु के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं ए के पलानीस्वामी और यहाँ के गवर्नर हैं बनवारी लाल पुरोहित। बढ़ते हैं वीडियो में आगे की तरफ, लेते हैं नवा क्वेश्चन। हाल ही में राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किस अभिनेता का निधन हो गया? तो इनका नाम है जगन्नाथ गुहा। ऑप्शन बी आपका सही होगा। इनका संबंध कोलकाता से है, ठीक है। ये राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित अभिनेता थे। इनको किस फिल्म के लिए मिला और कब मिला? तो 1986 में इनकी एक फिल्म आई थी मित्रा निकेतन वेलानाथ। एक बार फिर से सुन लीजिए, मित्रा निकेतन वेलानाथ, जिसके लिए इनको राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में और देखते हैं कल के क्वेश्चन का जवाब। वीडियो में नौ ही क्वेश्चन थे, अब कल के क्वेश्चन का जवाब ले लेते हैं। जिन्होंने सही आंसर दिया तो उनके लिए बहुत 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 कांग्रेचुलेशन, उनको तैयारी उनकी अच्छी चल रही है, वो लगातार वीडियोस को देख रहे हैं, ठीक है। हम्म, तो कल मैंने आपसे पूछा था कि हाल ही में सरकार ने खेलो इंडिया यूथ गेम्स में कितने स्वदेशी खेलों को शामिल करने की मंजूरी दे दी है? तो 4 स्वदेशी खेलों को शामिल करने की मंजूरी दे दी है, ठीक है ना। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्यों शामिल किया मैंने पूरा डिस्क्राइब भी किया था। चलिए मैं आपको एक सरसरी तौर पर बता भी देता हूँ कि स्वदेशी खेलों को पहचान देने के लिए, ठीक है ना, हाँ, इनको पहचान देने के लिए लोग ज़्यादा से ज़्यादा इसके बारे में जाने, इसलिए इनको इसमें शामिल किया गया है, ठीक है। कौन से हैं आपको एक बार फटाफट बता देता हूँ। मलखम्ब है आपका, ठीक है, मलखम्ब है एक, एक है गतका, एक है आपका कलरी पट्टू, ठीक है, एक है कलरी पट्टू और एक है आपका थांगता, थांगता शायद आपने बहुत से लोगों ने नाम नहीं सुना होगा, ये एक मणिपुर की मार्शल आर्ट है, ठीक है। तो ये चार खेल खेलो इंडिया यूथ गेम्स में शामिल कर लिए गए हैं, स्वदेशी खेल है आपका। और जो आपका नेक्स्ट खेलो इंडिया यूथ गेम्स होगा वो 2021 का हरियाणा में होगा, ठीक है ना। कब होगा, कहाँ होगा, हरियाणा में होगा और 2021 में होगा। चलिए ठीक है, याद रखें इतने क्वेश्चन आपके इससे बन सकते हैं। अब ले लेते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। हाल ही में अमेरिकी राष्ट्रपति द्वारा लीजन ऑफ मेरिट पुरस्कार किसे दिए जाने की घोषणा की गई है? चार ऑप्शन है आपके पास, इनमें से जो भी आपको ऑप्शन करेक्ट लगता है वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है ना। आपको वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर से बताएं। आपके मन में कोई डाउट, कोई सवाल तो आप बिना किसी हेजिटेशन के आप पूछ सकते हैं, ठीक है ना। आप हमें सोशल मीडिया हैंडल पर भी फॉलो कर सकते हैं, जैसे कि हमारा फेसबुक पेज है, इंस्टाग्राम पेज है, इन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। वहाँ पर जाकर के आप पेज को फॉलो कर सकते हैं और किसी भी टॉपिक को आप डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। अभी तक चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।